श्री सदगुरु महाराज की जय। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का प्रवचन रैन जाग कर ध्यान, इस प्रवचन का दूसरा अंतिम भाग। पवित्र कमाई पर अपना जीवन निर्वाह करो। गुरु महाराज महर्षि मेँहीँ परमहंस जी महाराज से बाबा देवी साहब ने पूछने की कृपा की थी, तुम स्वावलंबी जीवन बिताओगे या मधुकरी वृत्ति से। गुरुदेव ने उत्तर दिया था मधुकरी वृत्ति से। तब बाबा देवी साहब ने कहा, नहीं, संत मत का सिद्धांत है स्वावलंबी जीवन। कुछ दिनों तक हमारे गुरु महाराज अपने पिता के घर भोजन करने जाते और सत्संग मंदिर में ध्यान भजन करते। पुनः उनके मुरादाबाद जाने पर बाबा देवी साहब ने पूछने की कृपा की, कैसे जीवन बिताते हो? गुरु महाराज ने उत्तर दिया, पिताजी के यहाँ भोजन करता हूँ। बाबा साहब ने पूछा, पिताजी का भोजन करते हो तो उनका क्या काम कर देते हो? गुरु महाराज ने विनम्र स्वर में निवेदन किया, कोई काम नहीं करता हूँ। इस पर बाबा साहब ने कहा, बिना काम किए उनका भोजन करते हो तो तुम्हारा खून खराब हो जाएगा। इस कारण परम पूज्य गुरुदेव ने कुछ वर्षों तक अध्यापन कार्य किया। बाबा देवी साहब के कथनानुसार बिना काम किए पिता की कमाई खाने वाले का खून खराब हो जाता है। तब जो दूसरे की कमाई खाकर भजन में उन्नति करना चाहे तो उसमें उनको सफलता कहाँ तक मिल पाएगी, सोचने की बात है। इसलिए हम लोगों के धर्मशास्त्र में आया है, हित भुक, मित भुक और रित भुक। हमारे सामने जो भोज्य पदार्थ आए उसे हम देखें कि वह हमारे लाभ के लिए है या हानि के लिए। कैसा भोजन है वह, रजोगुनी है, तमोगुनी है या सतोगुनी है। जब हम देखें कि यह सतोगुनी है तब भोजन करने से हमारी भलाई होगी, लेकिन तमोगुनी भोजन होने पर भी उसकी मात्रा अधिक नहीं होनी चाहिए, होना चाहिए मित भुक। कबीर साहब ने कहा है, मन भावे सो खावता, इंद्री केरे स्वाद, नाक तलक पूरन करे, कौन कहे प्रसाद।
अधिक खाएंगे तो भजन में देर तक नहीं बैठ सकेंगे। जिस तरह का अन्न खाएंगे उसका प्रभाव हमारे मन पर पड़ेगा। इसलिए कहा गया है, जैसा खाए अन्न वैसा होए मन, तथा जैसा अन्न जल खाइए वैसा ही मन होए, जैसा पानी पीजिए वैसी वाणी होए। संत कबीर साहब। अतएव हित भुक के साथ मित भुक होना चाहिए और मित भुक के साथ रित भुक होना चाहिए। रित कहते हैं सत्य को, सच्ची कमाई का भोजन होना चाहिए। इसी दृष्टि को अपनाकर संत सूरदास जी ने कहा है, आसन दृढ़ आहार दृढ़। साथ ही भजन में भी नियमितता होनी चाहिए। अगर इन तीनों का सही संतुलन रहेगा तो सूरदास जी कहते हैं, तो प्राणी पावे कछुक, तब प्राणी यानी साधक कुछ पाएगा। अन्यथा यदि इन तीनों में ढीला ढाला रहेगा तो रहे विषय रस मोय, यानी डुबकी लगाते रहेंगे विषयों में, कभी वार नहीं होगा। परम पूज्य गुरुदेव की वाणी में आया है, साधक को स्वावलंबी होना चाहिए। अपने पसीने की कमाई से उसे अपना निर्वाह करना चाहिए। थोड़ी सी वस्तुओं को पाकर ही अपने को संतुष्ट रखने की आदत लगाना उसके लिए परमोचित है। मनोविकारों से बचते रहना और दया, शील, संतोष, क्षमा, नम्रता आदि मन के उत्तम और सात्विक गुणों को धारण करते रहना साधक के पक्ष में अत्यंत हितकर है। मांस और मछली का खाना तथा मादक द्रव्यों का सेवन मन में विशेष चंचलता और मूढ़ता उत्पन्न करते हैं। साधक को, साधकों को इनसे अवश्य बचना चाहिए। हमारा मन पवित्र होना चाहिए, हमारा अन्न पवित्र होना चाहिए, हमारा तन पवित्र होना चाहिए, हमारा वचन पवित्र होना चाहिए, हमारा व्यवहार पवित्र होना चाहिए और सबके मूल में हमारा हृदय पवित्र होना चाहिए। जब तक हमारा हृदय पवित्र नहीं होगा तब तक प्रभु की परछाई भी हमें नहीं मिलेगी। आगे की अनुभूति तो दूर की बात है। इसलिए जब दर्शन देखा चाहिए तब दर्पण माजत रहिए, जब दर्पण लागी काई तब दरस कहाँ ते पाई। संत कबीर साहब ने कहा है, निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल छिद्र न भावा। गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा है।
बाहर दिखलावा कुछ और, भीतर हो कुछ, तब मिलेगा भी कुछ नहीं कुछ। जब हम बैठने का, भोजन का और भजन का दृढ़ नियम रखेंगे, साथ ही लक्ष्य को पाने की उत्कंठा रहेगी, तो साधना में सफलता अवश्य मिलेगी। लक्ष्य यदि हम पाना चाहते हैं तो संत कबीर साहब के निर्देशन को समझें। गगन की ओट निशाना है, दाहिने सूर चंद्रमा बाएं, इनके बीच छिपाना है। तन की कमान सूरत का रोदा, शब्द बान ले ताना है। मारत बान बिंधा तन ही तन, सतगुरु का परवाना है। मारयो बान घाव नहीं तन में, जिन लागा तिन जाना है। कहे कबीर सुनो भाई साधो, जिन जाना तिन माना है। कमान धनुष को कहते हैं। धनुष है किंतु उसकी प्रत्यंचा चढ़ी हुई नहीं है, ढीली है, तो तीर आगे नहीं जा सकता। जब धनुष कसा हुआ रहता है तब उससे छोड़ा गया तीर दूर तक जाता है। हमारा शरीर है धनुष, तन की कमान। हम जब ध्यान करने बैठे तो शरीर कसा हुआ रहे, ढीला ढाला नहीं रहे, तब सूरत का रोदा चढ़ाकर तीर चलाइए, लक्ष्य वेद होगा। एक सत्संगी सज्जन मेरे पास आए, साधना संबंधी कुछ चर्चा चली। मैंने पूछा, आप साधना में क्या सब क्रिया करते हैं? उन्होंने उत्तर दिया, मानस जप, मानस ध्यान और दृष्टि योग। मैंने पूछा, दृष्टि योग क्रिया में दृष्टि को कितनी दूरी पर स्थिर करते हैं? उन्होंने कहा, दो तीन फीट की दूरी पर। मैंने पूछा, आप कहाँ तक पढ़े हुए हैं? उन्होंने कहा, एमए तक पढ़ा हूँ, पास नहीं किया हूँ। मैंने पूछा, भजन भेद किनसे लिए हैं? तब उन्होंने संत मत के ही एक साधु वेशधारी का नाम बताया। मैंने पूछा, दो फीट या तीन फीट की दूरी पर स्थिर करते हैं, आप इसकी माप कैसे करते हैं? उन्होंने कहा, अंदाज से दो तीन फीट। मैंने कहा, आप एमए तक पढ़े हुए हैं, क्या बिना दृश्य के दृष्टि रुक सकती है? इस बात को समझते हैं आप? उन्होंने उत्तर दिया, नहीं, मैं नहीं समझता हूँ। मैंने कहा, आप मुझको देखते हैं, मैं आपको देखता हूँ, आपकी दृष्टि मुझ तक और मेरी दृष्टि आप तक जाती है, यह समझते हैं ना? उन्होंने कहा, हाँ। दोनों व्यक्तियों के बीच में अपना हाथ देकर मैंने पूछा, अब आपकी दृष्टि कहाँ है? उन्होंने कहा, आपके हाथ पर। मैंने कहा, यही है दृश्य जिस पर आपकी दृष्टि टिक गई, जब बिना दृश्य के दृष्टि टिक नहीं सकती है, तब दो तीन फीट पर कौन सा दृश्य है जो आप वहाँ दृष्टि स्थिर करते हैं? उन्होंने कहा, सो तो नहीं जानता। मैंने कहा, जाकर अपने गुरु महाराज से पूछ लीजिए, यदि संतुष्ट हो जाइए तो वहीं रह जाइए, अन्यथा मेरे पास फिर आइए। एक दूसरे बीएससी पास शिक्षक मेरे पास आए, वे भी उन्हीं से दीक्षित थे। उन्होंने मुझसे जिज्ञासा की कि मानस जप और मानस ध्यान तो समझता हूँ, लेकिन दृष्टि योग ठीक ठीक नहीं समझ पाया हूँ। मैंने उनसे पूछा, आप दृष्टि कितनी दूर पर स्थिर करते हैं? उन्होंने कहा कहा बारह अंगुल पर। मैंने पूछा, वहाँ पर कौन सा मीटर या गज है जिससे आप मापते हैं? उन्होंने उत्तर दिया, सो तो वहाँ कुछ नहीं है। मैंने कहा, आप साइंस के छात्र रहे हैं और अब अध्यापन कार्य करते हैं, आपने अपने गुरुजी से यह बात पूछी नहीं कि बारह अंगुल पर दृष्टि कैसे रखेंगे? उन्होंने कहा, यह तो मैंने नहीं पूछा। मैंने जा कहा, जाकर पूछिए, यदि संतुष्ट हो जाइए तो ठीक है, नहीं तो मेरे पास आइएगा। मेरे पास से जाकर उन्होंने अपने गुरुजी से पूछा, उनको सही उत्तर नहीं मिला। तब फिर वे मेरे पास आए और उन्होंने मुझसे पुनः दीक्षा ली। चार पाँच दिन पहले की बात है, एक प्रोफेसर यहाँ आए थे। वे यहाँ के मास ध्यान साधना में सम्मिलित होना चाहते थे। मैंने उनसे पूछा, दृष्टि योग की क्रिया में क्या करते हैं? उन्होंने उत्तर दिया, दृष्टि की दोनों धारों को मिलाता हूँ। मैंने कहा, आप तो प्रोफेसर हैं ना, दृष्टि की जो युगल धारें हैं वे तो समानांतर रेखाएं हैं। समानांतर रेखाएं कभी मिलती हैं? रेलगाड़ी, ट्राम गाड़ी समानांतर रेखा पर चलती है। यदि समानांतर रेखा मिल जाए तो एक्सीडेंट हो जाए। वे निरुत्तर होकर कुछ कह नहीं सके। मैंने कहा, जाकर अपने गुरुजी से पूछिए, वे भी उन्हीं के शिष्य थे। आजकल न तो गेरुओं की कमी है और न गुरुओं की। वे घर घर घूमते हैं, शिष्य बनाते हैं और अपनी पूजा कराकर परम भक्तिन सहजोबाई के वचन को चरितार्थ करते हैं। सहजो गुरु बहुतक फिरे, ज्ञान ध्यान सुधि नाही, तार सकै नहीं एक को, गहे बहुत की बाही।
वस्तुतः बात तो यह है, बिन दया संतन की में ही जानना इस राह को, हुआ नहीं होता नहीं, वो होनहारा है नहीं।
यह है में ही इस राह को होता नहीं है नहीं।
शरीर, गर्दन और मस्तक को सीधा करके बैठे।
शरीर, गर्दन और मस्तक सीधा करके बैठे।
इस प्रकार कुछ दिनों तक मेरुदंड को सीधा करके बैठने का अभ्यास करें।
दिनों तक अभ्यास करें।
अभ्यास करते करते जब अभ्यस्त होंगे तब साधन की क्रिया आगे बढ़ेगी।
करते होंगे, क्रिया बढ़ेगी।
जब तक हम बैठने की कला नहीं जानते, सही ढंग से बैठ ही नहीं सकते हैं, तो साधन में सफलता कहाँ से मिलेगी?
कला जानते, ढंग से ही नहीं सकते हैं, मिलेगी।
धनुष की डोरी ढीली ढाली रहे तो तीर कैसे चलेगा?
उसकी डोरी ढाली रहे चलेगा।
गुरु महाराज के वचन में आया है, पेलो सुषमन दृष्टि शिस्त ज्यों तीर हो।
आया है दृष्टि तीर हो।
संत कबीर साहब ने कहा है, तन थिर मन थिर वचन थिर सुरत निरत थिर होए, कह कबीर इस पलक को कलप न पावे कोय।
कबीर साहब कहा है, तन थिर वचन थिर होए, कबीर इस पलक को पावे कोय।
फिर भी निराशा, उदास या हतोत्साह होने की बात नहीं है।
निराशा नहीं है।
संत सदगुरु से अंत साधना की सही क्रिया सीखकर संयम पूर्वक साधना करते रहिए, कभी न कभी सफलता अवश्य मिलेगी।
गुरु से साधना की क्रिया सीखकर संयम करते रहिए, न कभी सफलता मिलेगी।
पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का यह प्रवचन दिनांक ग्यारह पाँच दो हज़ार ईस्वी को महर्षि मेँहीँ आश्रम कुप्पाघाट भागलपुर में मास ध्यान साधना के अवसर पर हुआ था।
प्रवचन ग्यारह पाँच दो हज़ार ईस्वी को भागलपुर में
श्री सदगुरु महाराज की जय।
है।